हेलो दोस्तों सागत है आपका हमारे यटूब चैनल पर तो गाइस आज की सोड़ों में हम आपको बताने वाले हैं कि फेस्बुक पर फूल डीपी कैसे लगाएं तो यहाँ पर आने की बाद अगर हम यहाँ पर अपने आते हैं प्रफाल पर देखें इस प्रकार की डीपी लगाना चाहते हैं तो लगा सकते हैं तो वीडियो में बने रही है वीडियो को लाइक और चैनल को सबस्क्राइब करना है इस पर देख और में पर क्लिक करने जो आप लगाना चाहते हैं तो गाइस देखे जैसे कि मैंने इसे फिलक्ट कर लिया लेकिन इस प्रकार है सही तरीके से नहीं है और अगर हम इसे जूम करते हैं तो जूम भी नहीं हो रहा है छोटा भी नहीं हो रहा है तो फिर आपको क्या करना है आपको सिंपले यहां पर इ और हमें पूराा अग्डिकर करने के बाद आपको यहां पर अगर आप एडिट करना चाहते हैं तो इडिट भी कर सकते हैं और आप ने डीट पर कुछ लिखना चाहते हैं तो इहां पर क्लिक करके आप लिखकर देना है। यहाँ पर हमारा full dp लग चुका है हाई लिखा हुआ है अब आपको save पर click करना है जैसे click करेंगे देखिए uploading your profile फोटो जो है upload हो रहा है अब गाईस इतना करने के बाद मैं आपको एक और बात बताना चाहता हूं कि अगर आपके पास full dp वाला photo नहीं है जैसा तो फिर आपको क्या करना है simply आपको अपने browser को open करना है किसी browser को open करने के बाद यहाँ पर facebook full dp वालपेपर सर्च करना है और जैसे इतना लिकर आप सर्च करेंगे यहाँ पर आपको तेकिए full dp वालपेपर मिल जाएंगे आप इन में से किसी को save करके अपने facebook पर लगा सकते हैं अगर आप अपना लगाना चाहते हैं तो एक आप अपना फूल फोटो क्लिक करना और फूल फोटो क्लिक करने एक बाद आप अरज़ेस्ट करके फेस्टूक पे लगा सकते हैं तो गाईस आज की वश्तना ही वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिए थैंक यू, have a nice day